बहुत सारे कड़िट्स के मन में ये डाउट रहता है कि हमको पेपर बैरे पहनने चाहिए या फिर वोलन बैरे So, Hey guys, मेरा नाम है अरुन और आप देख रहे हो NCC Journey YouTube चैनल आज किस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ पेपर बैरे वसिस वोलन बैरे So, चलिए वीडियो शुरू करते हैं मैंने बहुत सारे कड़िट्स को देखा है कि वो खाकी या फिर क्वाइट या फिर जो नार्मल वरकें उनिफॉर्म है NCC का उसके उपर पेपर बैरे पहनते हैं तो पहले हम ये समझते हैं कि ये दो बैरे आकर क्यों मनाई भी एक वुलन बैरे है और एक साइट टेबर बैरे है जसा कि आपने देखा होगा हमारे आम फोर्सेज में ये तौनों ही बैरे यूज में हैं बट अलग-अलग यूनिफॉर्म के उपर क्योंकि वुलन बैरे में वुल का यूस होता है और वुल जो है वो डस्ट को कैच करता है इसलिए ये सजेस्ट किया जाता है कि वुलन बैरे को Their condition with combat यूनिफॉर्म धैकर अग़र आप फिल्ड में जा रहे है उ्ट प्रशंट कहां कर रहे है तो नहीं पैनना है तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि जो यह वुलन बहरे है और यह जो पेपर बहरे है यह कब-कब पहनना होता है उमको तो normally अगर आप अपना working uniform पहन रहे हैं that means khaki या फिर grey या फिर white तो आपको woolenberry पहनना है और अगर आप combat पहन रहे हैं अपना तो आप paperberry पहन सकते हैं अगर आप combat के उपर woolenberry पहन रहे हैं तो भी चलता है बट आपको khaki के उपर paperberry बिल्कुल नहीं पहनना है तो यह जो चीज है यह new enrolled cadets को नहीं पता होती है वो अपने seniors को देखके paperberry खरीत लते है और क्यूंकि seniors को भी नहीं पता होता है seniors अपने seniors को देखके कर रहे होते हैं तो यह जो chain है यह काफी time से चलती आ रही है और यह बहुत सारे battalions है जहां पर यह paperberry का use होता है हर जगे नहीं होता है तो NCC journey आपके साथ है आपको correct करने के लिए तो अगर आपको यह video पसंद आया हो तो अभी आप इसको like कर सकते हैं चैनल को अभी subscribe करो और NCC journey के साथ जोड़े रहने के लिए आप telegram group join कर सकते हैं जिसका link description में दिया गया है तब तक के लिए stay fit stay safe and join